ओम सिरी गनेश आयनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मीन राशी वालू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 अपरेल से 22 अपरेल यानि कि अपरेल महां के इन 10 दिनों के आपकी राशी के महाराशीफल के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए 13 अपरेल से 22 अपरेल याने कि इन 10 दिनों का समय ग्रहनक शत्रों के इसाब से किस प्रकार रहने वाला है इन दस दिनों में आपको किन-किन चीज़ों से फायदा होगा, किन-किन चीज़ों से आपको शाफधान आना होगा, आपकी लव-लाइफ कैसी रहेगी, आपका करियर कैसा रहेगा, आपका बिजनेस में पार कैसा रहेगा, आपका स्वास्त कैसा रहेगा इन दस दिनों का श्रमपोर शटिक 80 पल इस वीडियो के माद्द भूसे हम आपको बताने वाले हैं वीडियो बहुत मह्त्पूरण हैं शुलू से अंतर तक वीडियो को पूरा देखे वैसे भी आपको बता दें इन दस दिनों में शनीका शशियोग, कालसर्प योग, राजयोग, सुबहग्यवान योग और धनयोग जैसे पांच सुभ योग बन रही है तो समझ लें कि इन पांच सुभ योगों को बनने से आपके लिए समय कितना बलवान रहेगा सबसे पहले तो यह जाने हैं तो दोस्तों वीडियो बहुत महत्पपूर हैं और आपके लिए वीडियो फायदेबंद ही सावित होगी यह समझ लें क्योंकि इन दस दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय सावित होगा परन्तु किस प्रकारी है समय सावित होगा वीडियो में शंपोन विस्तरित तरीके से आपको जानकरी देंगे तो शुरू सेंतर तक वीडियो को पूरा देखें ज़े दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करना और जय बजरंगवली जय शनीदेव कमेंट वोक्स में अवश्य लिखना तो चलिए दोस्तों 13 अपरेल से 22 अपरेल 10 दिनों का शंपोन शतीक राशिपल बता देते हैं कैसा रहेगा इन 10 दिनों का समय आपकी राशिपलों के लिए चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अब समय पूंड तहां आपके पक्ष मेहें वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे इदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुआरा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसंता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रह भाईयों के साथ किसी महत्वपून मुद्दे पर शकारात्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए ए प्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्यूप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता स अब आपको राहत मिलेगी धार्मिक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी हैं अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठक कान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सभी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ स आपको खुसियां महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बढ़ते कोई नकार अत्मक बात आपसी संबंदों को खराब कर सकती है आलस की विध्यारती वर्ग अपनी पढ़ाय के प्रती जादा एकागर चित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वज़े से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकार अत्मक कमियों को दूर करके आप बहतरीन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तो के साथ जादा गुमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का सदियो प्योग करें दोस्तो साथि साथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी बहे हैं कैई बार किसी अधान रहें शेयर शक्टा आदी में किसी प्रकार का आप निवेश ना करें तथा साथि साथ किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महबानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण काम भी रुख सकते हैं इसलिए अपने काम काज के प्रत सजग रहें साथि साथ पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पढ़ाई कर रहें बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस सम्मंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताएं प्राप्त होंगी कभी कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारतमक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन त सबी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व हैं किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पति-पत्नी में आपसे समंझस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंत रखना भी आपके लिए अति आवशक है रिष्तेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उत्सब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पति-पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प परिष्टपन कर सकता है, दोस्तो बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की, तो व्यॵसाइक दृष्टी कोण से समय पूरता आपके पक्श में हैं, आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे, नौकरिपेसा लोगों को भी अपना काम करने पर सीनियर आफिसरों से शकारात्मक परिणाम हासिल होंगे शैयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें जिस कारे को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुश्किल भरा होगा इसलिए अपने कारे के प्रती पूरी तरे से एकागर्चित रहने की आपको आवश्क्ता है नोकरी पेशा व्यक्ति अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कारे छेत्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेदारियों का भी निर्वहन आप बखू भी करेंगे नोकरी पे साइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे पेपर वर्क करते समय बहुती आपको साबधानी बरतनी की आवश्क्ता है जरासी भी लापरवाही नुकसान दायक साबित हो सकती है इस समय कारे की गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवश्क है प्रॉपर्टी अंधित कारों में सफलता मिलेगी तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्षय को प्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेगी कार्य चेत्र में धन तापती के लिए किये गए नए अनुबंद विख्षित होंगे तथा नई योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबबी व्यक्तियों की सला अवश्य लें आपके लिए लाबकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके स् उचित इलाज लें साति सात अत्यादिक काम की वज़े से धकान वे कमजोरी महसूस होगी शमय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक हैं साति सात अपने खानपान बर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भोजन आप ना करें परेज करें सुपाच् स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा साति सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें